Hello friends, welcome to mechanical tech Hindi. Friends देखो, Diwali जस्ट अभी आने ही वाली है और ये एक ऐसा सीजन होता है जहां पे बहुत से लोग अपने लिए नई नई Bike, Car, Scooter इस तरह की गाड़ियों को खरीदते हैं। लेकिन फ्रेंड्स पता दिक्कत की बात यह है ना कि इस फेस्टिव सीजन होता ही है कि SHOWROOM वाले क्या करते हैं कि इतने अलग अलग तरह के ऑफर्स और डिस्काउंट निकाल देते हैं और सबसे ज़्यादा जो धोखा है वो इसी सीजन में होता है। हो सकता है कि अपने लिए नई गाड़ी खरीदने के बाद आपको ऐसा फील हो कि भाई ऑफर था, अच्छे प्राइस में मिल गया, मुझे फ़ायदा हो गया। लेकिन मैं आपको बताना चाहूँगा कि इस सीजन में कई बार आपको फायदा नहीं, उल्टा नुकसान हो जाता है। तो इस फेस्टिव सीजन किसी भी गाड़ी को खरीदने से पहले दस इंपॉर्टेंट चीजें हैं जो कि आपको चेक करनी चाहिए और इसी के बारे में आपको आगे इस वीडियो में डिटेल में बताने वाला हूं। तो वीडियो को आप कंप्लीटली पूरा देखना ताकि इस फेस्टिव सीजन आपका किसी भी तरह का कोई भी धोखा गाड़ियों को खरीदते समय नहीं हो। साथ ही फ्रेंड्स मैं आपको बताना चाहूँ कि रिसेंटली मैंने एक नया चैनल बनाया है MTH Shorts के नाम से। इस चैनल पर आपको गाड़ियों से जुड़ी हुई सभी जानकारियां जस्ट सिक्सटी सेकंड में शॉर्ट्स एरिया में आपके सामने रखने वाला हूं। चैनल का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन और पिन कमेंट मिल जाएगा। MTH Shorts चैनल को आप जरूर से सब्सक्राइब कर ले। चलो हम टॉपिक में वापस आते हैं। तो सबसे पहला और इंपॉर्टेंट जो आपको ध्यान में रखना है वो है ओल्ड स्टॉक चेकिंग। मैं आपको समझाता हूं ये क्या है। देखो फ्रेंड्स, होता क्या है कि SHOWROOM में इतनी ज़्यादा भीड़ भाड़ होती है, रश होता है, हबड़ा धबड़ी के चक्कर में ये हो जाता है कि कई बार SHOWROOM वाले यही काम करते हैं कि वो ये कोशिश करते हैं कि उनके स्टॉक यार्ड में, उनके स्टॉक में जो पुरानी गाड़ियाँ, जो पहले से पड़ी हुई गाड़ियाँ हैं, पहले उन्हें बेच दे। कई बार ये गाड़ियाँ छः महीना, एक साल, डेढ़ साल, दो साल, ढाई साल से स्टॉक यार्ड में पड़ी होती है, तो पहले वे उन्हें बेचते हैं और उसके बाद फिर जो नया फ्रेश स्टॉक होता है उसे बेचते हैं। अब देखो B S three, B S four था तो उतना ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं था, लेकिन अगर हम लोग B S six F I गाड़ियों की बात करें तो अगर आप B S six F I गाड़ी खरीद रहे हो और अगर वो बहुत लंबे समय से स्टॉक यार्ड में पड़ी हुई है तो हो सकता है कि आगे चलकर आपको देखने को मिलेगा बहुत सारी परेशानी। तो आपको कोशिश ये करना है कि इस सीजन Diwali के मौके पे आप जो गाड़ी खरीदो वो फ्रेश स्टॉक हो, वो नया स्टॉक हो। अब सवाल ये भी आएगा कि आपको कैसे मालूम चलेगा कि भाई जो गाड़ी आप खरीद रहे हो वो नया स्टॉक है कि पुराना स्टॉक है। मैं आपको उसे चेक करने का बहुत ही बेहतरीन तरीका बताता हूँ। देखो, ज़्यादा भीड़ होने की वजह से हो ये जाता है कि हम SHOWROOM में जाते हैं, अपने लिए एक मॉडल को चुन लेते हैं, उसका कलर वगैरह सब कुछ चुन लेते हैं और पसंद कर लेते हैं कि भाई मुझे ये वाली गाड़ी खरीदनी है। उसके बाद SHOWROOM वाला बंदा क्या कहता है कि सर आप कुछ बिलिंग वगैरह कराओ, सारा कुछ प्रोसेस कराओ, आपका जो गाड़ी है, जो यूनिट आपको मिलेगा वो बहुत जल्दी मैं स्टॉक यार्ड से मंगा दे रहा हूँ, धो धा के मस्त करके आपको देने वाला हूँ सर, तो आप, आप सारा जो पेमेंट वगैरह वो कर दो। और यहाँ पे बहुत से लोग पेमेंट कर भी देते हैं। तो मैं आपको बताना चाहूँ कि धोखे से बचने के लिए सबसे पहले मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज आपको ये करना है कि जिस वाले यूनिट को जो आपको डिलीवरी होगी गाड़ी, आप उसे जरूर से एक बार मंगा लो और उसे जरूर से चेक करें। पहला चीज चेक करना है वो है कि आपको जो Chassis Number दिया जाता है गाड़ियों में, उस Chassis Number को पता कर लेना है। वैसे Chassis Number ढूंढने की जरूरत आपको नहीं है, जो सेल्समैन है वो बहुत आसानी से आपको Chassis Number है क्या है वो बता देगा। आप Chassis Number में इन जनरल सोलह डिजिट होते हैं, सोलह अलग अलग नंबर और लेटर लिखे हुए होते हैं। तो अगर बाईस आप गिनना चालू करोगे तो दसवें नंबर पे जो लेटर लिखा हुआ है उससे आप जान जाओगे कि जो गाड़ी आपको दी जा रही है वो नई स्टॉक वाली है, पुरानी स्टॉक वाली है। ये अभी आप जो डेटा देख रहे हो, इस डेटा में आप साफ साफ देखो कि अगर दसवां जो डिजिट है वहां पर आपको एन ये लेटर दिखाई दिखाई देता है तो आप समझ जाना कि जो गाड़ी आपको मिल रही है वो दो हज़ार में बनाई गई है, 2022 की मैन्युफैक्चर है। इसी तरह एम का मतलब हो गया 2021, के का मतलब हो गया 2019 में बनाई गई है, एल का मतलब हो गया 2020 में बनाई गई है और बाकी का जो डेटा, बाकी का जो नंबर वगैरह वो आप यहाँ पे देख रहे हो। अब ये इंपॉर्टेंट जो आपको समझना, मैं आपको बताता हूँ कि ये वाली जो गाड़ी मैंने खरीदी है ये मैंने 2021 में पिछले साल खरीदा था और यहाँ पे मेरी गाड़ी का अगर आप देखोगे तो 10वें नंबर पे आपको दिखाई देगा वहां पे एम, यानी कि 2021 में ही बनी थी और मैंने 2021 में ही खरीदा। तो मैं आपको भी रिकमेंड करूंगा कि ये वाला जो चार्ट है आप इसका स्क्रीनशॉट लेकर रख लो और इसे जरूर से चेक कर ले कि लेटेस्ट स्टॉक होना चाहिए। वैसे Chassis Number आप ये भी जान सकते हो कि साल के अलावा कि उस साल के किस महीने, जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल किस महीने में बनी है वो भी आप चेक कर सकते हो। इसके ऊपर मैं दो अलग अलग वीडियो है, दोनों ही वीडियोस का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो आप कोशिश करना कि जो फ्रेश स्टॉक है, जो नया स्टॉक है वो खरीदो, क्योंकि बेस गाड़ियों में आगे चल के प्रॉब्लम हो सकता है। अब देखो ये वाला पॉइंट जब आप चेक कर लोगे, नया स्टॉक ले लोगे, उसके बाद जो सेकंड इंपॉर्टेंट पॉइंट है वो है शोरूम प्राइस कंपैरिजन। मैं आपको बताता हूँ ये वाला पॉइंट क्या है। देखो इस टाइम पे क्या होता है कि फेस्टिव सीजन में आप जरूर देखोगे कि न्यूज़पेपर वगैरह हो गया या इसके अलावा जो रोड में आपको बड़े बड़े होर्डिंग दिखाई देते हैं, दिवाली बम्पर धमाका, Bike के साथ आपको मोबाइल फ्री, Bike के साथ आपको TV free, zero down payment, तीन फ्री सर्विस, इस तरह के बहुत सारे आपको एडवर्टाइजमेंट देखने को मिलते हैं और बहुत सारे लोग इस झांसे में फंस जाते हैं। तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा, ठीक है ऑफर मिल रहा तो आप ऑफर लो, ऐसा नहीं कि ऑफर मत लो, लेकिन साथ ही साथ अगर मैं आपको एग्जाम्पल बताता हूँ कि अगर आप होंडा कंपनी की किसी भी Bike को खरीदने वाले हो और आपके घर के आसपास तीन चार होंडा के अलग अलग शोरूम है, तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आप एक काम करना कि तीनों चारों शोरूम में जाना और वहां पर उन चारों शोरूम में आप ऑफर मत पूछना, ऑफर ठीक है जो मिल रहा सो मिल रहा है, आप वहां पे जो ऑन रोड प्राइस है, कितने में वो गाड़ी आपको मिल रही है, आपको कितना डाउन पेमेंट करना है या कितना फुल पेमेंट करना है, वो आप ऑन रोड जो प्राइस है उसे पता कर लेना। आप देखना कि जिस शोरूम में ज़्यादा ऑफर है वहां पे ऑन रोड प्राइस भी ज़्यादा होता है और जिस शोरूम में कम अगर ऑफर होता है वहां पे ऑन रोड प्राइस कम देखने को मिलेगा। कई बार पाँच हज़ार, आठ हज़ार, दस हज़ार और अगर कार वगैरह की बात करें तो पंद्रह बीस हज़ार तक का डिफरेंस देखने को मिलता है। तो जस्ट आप ये जरूर कर लेना कि अलग अलग शोरूम का ऑन रोड प्राइस है उसे भी चेक कर लेना और उसके बाद ही इस फेस्टिव सीजन में कोई भी गाड़ी को खरीदना, जस्ट ऑफर देके किसी गाड़ी को मत खरीद लेना। अब देखिए जो अगले तीन पॉइंट है, पॉइंट नंबर थ्री, पॉइंट नंबर फोर और पॉइंट नंबर फाइव, ये एक साथ मिक्स्ड है, एक साथ जुड़े हुए हैं, तो मैं इन तीनों पॉइंट को आपको एक साथ ही समझा देता हूं। अब देखो फेस्टिव सीजन में चूंकि गाड़ियां इतनी ज़्यादा बिकती है और मैं आपको यहाँ पे बताना चाहूँगा कि बहुत से लोगों को पता नहीं होता है कि जो प्लांट से गाड़ी शोरूम में आता है तो कोई भी गाड़ी हो उसका सारा जो पार्ट है वो सब कुछ फिट करके कंपनी वाली नहीं बेचती है। Bike हो, कार हो, scooter हो, बहुत सारे ऐसे पार्ट होते हैं जो कि जो शोरूम वाले हैं वो अपने स्टॉक यार्ड में जहाँ पे अपनी गाड़ियों को रखते हैं वहां पे खुद से फिट करवाते हैं। अब दिक्कत ये भी हो जाता है कि इन ट्रांजिट में चूंकि इतनी गाड़ियां एक साथ आती है तो इन ट्रांजिट गाड़ी जो प्लांट से आते हैं शोरूम में कई बार डैमेज भी हो जाती है, लेकिन चूंकि भीड़ ज़्यादा डिलीवरी करना है तो बहुत बार जो शोरूम वाले हैं वो क्या काम करते हैं, वो हल्का फुल्का टचअप कर देते हैं, अगर पेंट वगैरह निकल गया तो हल्का फुल्का टचअप वगैरह करके डिलीवरी कर देते हैं। तो मैं आपको रिकमेंड इसलिए कर रहा था कि आप जिस यूनिट को खरीदने वाले हो उस यूनिट को मंगाना, उस यूनिट का सबसे पहले तो फिजिकल इंस्पेक्शन करना, एक बार अच्छी तरह से चेक कर लेना कि एक तो सारे पार्ट्स वगैरह जो होने चाहिए वो लगे हुए कि नहीं लगे हुए, बाद में परेशानी नहीं हो। उसके अलावा किसी भी तरह का कोई डेंट वगैरह या पेंट का काम तो नहीं किया गया है, कोई डेंटिंग वगैरह तो नहीं है, आप उसे भी चेक कर लो। और सबसे ज़रूरी कि जिस वाले यूनिट को आप खरीदने वाले हो, ऐसा नहीं शोरूम में गाड़ी रखा हुआ है आप वही मॉडल खरीदने वाले हो, आप उसका टेस्ट राइड कर लिए, नहीं, ऐसा नहीं करना है। आप जिस वाला जो डिलीवरी आपको होगा जो गाड़ी, आप उसका टेस्ट राइड जरूर से करना। और अच्छा खासा मैं आपको बता रहा हूँ, तीन किलोमीटर, चार किलोमीटर, पाँच किलोमीटर तक चला के टेस्ट राइड कर लेना कि किसी भी तरह का प्रॉब्लम आपको देखने को मिल रहा है कि नहीं मिल रहा, उस कम से कम आप कोशिश करना जज करने का, थोड़ा हाई स्पीड में, थोड़ा स्लो स्पीड में, गियर शिफ्टिंग, क्लच वगैरह, इन सब चीज़ों को चेक कर लेना। कई बार गलती ये हो जाता है भीड़ भाड़ के चक्कर में कि टेस्ट राइड बोलो तो कंपनी वाले क्या करते हैं कि भाई एक गाड़ी है टेस्ट राइड वाली, आपको उसको टेस्ट राइड करा देते हैं। नहीं, ये गलती नहीं करना है। जो आप यूनिट खरीदो उसका टेस्ट राइड करना, उसका फिजिकल इंस्पेक्शन करना और बाकी चीज़ों को अच्छी तरह से देख लेना, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अब फ्रेंड्स अगले जो पांच पॉइंट से मैं आपको बताना चाहूंगा वो जुड़े हुए हैं प्राइस के साथ। एक showroom price, on road price, EMI, finance और भी बहुत तरह के जो एक्सेसरीज वगैरह स्कीम होते हैं उनके ऊपर में है। लेकिन उन सारे पॉइंट्स को बताने से पहले, चूंकि दिवाली ऑफर की बात ही हो रही है तो अभी दिवाली सेल चल रहा है और आपको CaRPM GaragePro OBD स्कैनर ये है, ये आपको पंद्रह परसेंट के डिस्काउंट में मिल जाएगा। डिस्काउंट ऑटोमेटिकली अप्लाई भी हो जाएगा और ये कार बाइक सबके लिए आता है और इसे यूज करना भी बहुत ही ज्यादा आसान है। फ्रेंड्स सिंपली आपको इस ओबीडी स्कैनर को कार या फिर बाइक के ओबीडी पोर्ट से लगाना है। अगर आपके बाइक में ओबीडी पोर्ट नहीं दिया गया है तो आप इस कनेक्टिंग केबल का यूज कर सकते हो जो कि ओबीडी स्कैनर के साथ ही आता है। इसके बाद आप GaragePro App के हेल्प से कई सारे अलग अलग फंक्शन परफॉर्म कर सकते हो। जैसे कि ट्रैक मोड की बात कर ले तो ये आपको बताता है कि आपकी बाइक जीरो से चालीस, जीरो से साठ, जीरो से अस्सी इस तरह के स्पीड को कितने टाइम में अचीव करती है। यहाँ पे लाइव डेटा का भी ऑप्शन है जहां से आप speed, RPM, battery voltage, engine load, throttle position, intake air temperature, engine run time, control module voltage, इन सब का लाइव डेटा देख सकते हो। इसके साथ ही यहाँ पे आप बेसिक स्कैन भी परफॉर्म कर सकते हो और बेसिक स्कैन के अलावा यहाँ पे फुल स्कैन की भी फैसिलिटी दी गई है जहां पे आप अपने कंप्लीट इंजन और सारे मॉड्यूल्स को हंड्रेड परसेंट फुल्ली स्कैन कर सकते हो। अगर कोई एरर होगा तो आपको एरर कोड दिखाई देगा। साथ ही यहाँ पे जितने भी फॉल्टी कोड्स हैं वो आप क्लियर भी कर सकते हो। स्कैन रिपोर्ट आप यहाँ ऐप में भी देख सकते हो। इसके अलावा ये जो रिपोर्ट है वो आपको मेल में भी मिल जाता है। बाइक वेरिएंट का जो प्राइस है वो है दो हज़ार चार सौ निन्यानवे रुपये। कार्स के लिए कई अलग अलग वेरिएंट में आपको ये ओबीडी स्कैनर मिल जाता है जो कि अलग अलग बेनिफिट्स के साथ आता है और उनका प्राइस रेंज भी अलग अलग है, तो आप अपना जो यूजेस है उसका अकॉर्डिंग इन्हें चुन सकते हो। साथ ही आप spare parts by garage pro इस ऐप को भी डाउनलोड कर ली, यहां से आप अपने कार के लिए स्पेयर पार्ट्स को ऑर्डर कर सकते हो। ऐप और वेबसाइट का लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा।
अगला पॉइंट है Finance स्कीम। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये वाला पॉइंट आप ध्यान समझ लेना कि ये क्या है। मैं आपको बताता हूँ। देखो होता क्या है कि चूंकि दिवाली के मौके पे शोरूम में बहुत ज़्यादा भीड़ भाड़ होती है, तो जब आप Finance में EMI पे अपने लिए किसी भी गाड़ी को खरीदने के लिए शोरूम में जाते हो तो भीड़ ज़्यादा होती है। तो अक्सर क्या होता है कि शोरूम में आपको कोई भी सेल्समैन मिलता है, वो आपसे गाड़ी वगैरह के बारे में पूछता है, आप कितना डाउन पेमेंट करोगे ये पूछता है, किस तरह का EMI चाहिए ये पूछता है, उसके बाद आपको बैठने को कहता है और उसके बाद कोई ना कोई एक जो बैंक वाला बंदा है वो आपके सामने भेज देता है और वो बैंक वाला बंदा आपका जो भी डाउन पेमेंट वगैरह उसके अकॉर्डिंग आपको बहुत तरह के स्कीम बताता है कि हाँ इतना EMI आएगा, इतना EMI आएगा, इतना टेन्योर होगा, दो साल कटेगा, तीन साल कटेगा, चार साल कटेगा, इस तरह के बहुत सारी बातें आपको बता देता है। लेकिन यहाँ पे एक गलती आप बिल्कुल मत करना, चाहे दिवाली हो, चाहे भीड़ भाड़ हो, चाहे रश हो, कुछ भी हो, लेकिन अगर Finance में अपने लिए कोई भी गाड़ी आप खरीदने जाओ इस सीजन में तो आप ये जरूर कोशिश करना कि ठीक है शोरूम में जाने के बाद शोरूम वालों के पास बहुत सारे सात आठ दस अलग अलग तरह के जो बैंक है वहाँ के ऑप्शन होते हैं EMI वगैरह के। और मैं आपको बताना चाहूँगा कि हर एक बैंक का जो EMI स्कीम है, जो आपका जो इंटरेस्ट वगैरह है वो अलग अलग होता है और आपको चार हज़ार, पाँच हज़ार, दस हज़ार, बीस, तीस हज़ार तक का डिफरेंस जो है वो अलग अलग बैंक में देखने को मिलता है। डिपेंड करता है कि आप कौन सा और कितनी महंगी गाड़ी खरीद रहे हो। तो सिंपली आपको करना क्या है कि शोरूम में जाओ और जितने भी छः सात आठ जितने भी बैंक हैं उन सबके स्कीम को ले लो, सबका स्कीम समझ लो अच्छी तरह से कि किसमें कम इंटरेस्ट ले रहा है और वहीं से आप Finance में अपनी गाड़ी को खरीदो। भीड़ भाड़ के चक्कर में, ज़्यादा हबड़ा दबड़ी के चक्कर में ऐसा नहीं कि पहला बैंक जो भी आपके सामने आए आप उसके स्कीम ले लिए, ये गलत हो जाएगा। वैसे इसके ऊपर में एक डिटेल वीडियो है, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो Finance कराते समय बहुत ज़्यादा जरूरी है कि आप बाकी कंपनी के जितने भी बैंक वगैरह हैं उनका जो रेट वगैरह है उसे जरूर से एक बार कंपेयर कर ले। अगला पॉइंट है प्री बुकिंग। फ्रेंड्स बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट ये भी है, मैं आपको समझाता हूँ ये क्या है। देखो अक्सर क्या होता है कि दिवाली के मौके में शोरूम वाले आपको रिकमेंड करते हैं कि सर आपको आपको धनतेरस के दिन डिलीवरी चाहिए या दिवाली के दिन, दिवाली से एक दिन पहले डिलीवरी चाहिए, तो आप क्या करो कि अपनी गाड़ी को पहले से बुक कर लो ताकि आपको उस टाइम पे प्रॉब्लम नहीं। और बहुत से लोग प्री बुकिंग कर भी देते हैं, कुछ पैसे देकर अपनी गाड़ी को बुक कर लेते हैं, करना भी चाहिए, कोई इशू नहीं है। लेकिन यहाँ पे दिक्कत की बात यह है कि इस टाइम पे जो दिवाली का फेस्टिव सीजन है यहाँ पे होता ही है कि आप हर दिन देखोगे दो दिन चार दिन में हर एक गाड़ी का जो एक शोरूम प्राइस है, जो ऑन रोड प्राइस है वो चेंज होते रहता है। और जो प्री बुकिंग है इन जनरल उसका मतलब यही होता है कि जिस दिन आपने अपनी गाड़ी को बुक कराया है उस दिन जो भी गाड़ी का ऑन रोड प्राइस है, जब आप गाड़ी गाड़ी खरीदने आओ तो आपको उतना ही पेमेंट करना हो। लेकिन कई बार बुकिंग कराने के बावजूद जब आप गाड़ी खरीदने के लिए धनतेरस के दिन, उससे एक दिन पहले, उससे एक दिन बाद भी जाते हो तो आप देखते हो कि उस टाइम पे जो प्राइस है शोरूम वाले आपको उतना पे करने होते हैं। अगर आपको उतना पे करना पड़ रहा तो आपके साथ धोखा किया जा रहा है कि इन जनरल बुकिंग अगर आपने करा लिया है और कुछ दिन का ही डिफरेंस है, दस दिन पहले, दिन पहले बुकिंग कराया है, तो आपको एक्स्ट्रा पैसे नहीं देने चाहिए। आप इस बात का ख्याल रखें। और इसके लिए आप बुकिंग कराते समय जो शोरूम वाले उसे मेक श्योर जरूर से कर ले कि भाई जितना ऑन रोड प्राइस अभी मैं बुक करा रहा हूँ उतना ही पेमेंट करना है, या फिर जिस दिन मैं गाड़ी खरीदने आऊँगा उस दिन का जो प्राइस है मुझे उतना पे करना होगा। इस बात की आप क्लैरिटी जरूर से ले ले शोरूम वालों से, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अगला जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है वो है एसेसरीज से जुड़ा हुआ, बहुत जरूरी है। देखो एक तरफ तो शोरूम वाले बहुत सारे डिस्काउंट ऑफर तो दे ही देते हैं, लेकिन अब जो पैसे ही दे रहे हैं, मान लो आपको फ्री में टीवी दे रहे छः सात हज़ार आठ हज़ार रुपये का, या कोई मोबाइल ही दे दे रहे, कुछ भी गिफ्ट दे रहे हैं, उस गिफ्ट का पैसा निकालने के चक्कर में बहुत बार शोरूम वाले क्या करते हैं कि इस फेस्टिव सीजन में बहुत सारे जो एसेसरीज होते हैं वो मैंडेटरी बोल के आपको ये बोल के कि सर ये गाड़ी गाड़ी खरीदनी है तो आपको ये एसेसरीज लगाना ही होगा, ये कंपनी का नियम है, ये मैंडेटरी है, और उस चक्कर में आपको बेवकूफ़ बनाते हैं। साथ ही जो एसेसरीज होती है वो दो अलग अलग क्वालिटी की होती है। एक होती है बेहतर क्वालिटी की जो कि कंपनी का फिटमेंट वगैरह सब कुछ सही होता है गाड़ी के हिसाब से, एक होता है लोकल आफ्टर मार्केट वाला। तो यहाँ पे आप इस बात को जरूर ध्यान ले कि कोई ज़रूरी नहीं कि भाई एसेसरीज आपको लेना ही है, वो आपका चॉइस होता है। अगर आपको लगता है कि मुझे नहीं चाहिए तो अगर कंपनी वाले शोरूम वाले आपको बार बार बोल रहे हैं कि भाई सर आपको दस हज़ार का पाँच हज़ार का एसेसरीज लगाना ही होगा, तो आपके साथ धोखा किया जा रहा है। इस तरह से आपको जो ऑफर वगैरह मिल रहा है वो सब कुछ कवर कर लिया जा रहा है। तो एसेसरीज का खास ख्याल रखें और जो एसेसरीज आप खरीद भी रहे हो तो जरूर से चेक कर ले कि उसकी क्वालिटी वगैरह सही है कि नहीं है, फिटमेंट वगैरह सही कि नहीं है। ऐसा नहीं बस दो चार एसेसरीज वगैरह लगा के आपको दे दिए। और एसेसरीज में देखो होता क्या है, सीट गार्ड वगैरह हो गया, मड गार्ड वगैरह हो गया, इसके अलावा जो हमारा हैंडल ग्रिप वगैरह का गार्ड वगैरह हो गया, इस तरह के बहुत सारे एसेसरीज होते हैं। तो एसेसरीज के साथ धोखा नहीं हो, इस बात का आप जरूर से ख्याल रखें। अगला पॉइंट है प्राइस ब्रेकअप। इस पॉइंट को भी आप जरूर से चेक कर ले। इन जनरल क्या होता है कि जब आप शोरूम में अपने लिए किसी भी गाड़ी को खरीदने के लिए जाते हो तो शोरूम वाला जो बंदा, जो सेल्समैन, सेल्स एग्जीक्यूटिव होता है, वो आपको बताता है कि सर इस गाड़ी का एक शोरूम प्राइस इतना है और बाकी चीज़ों को जोड़ के आपको जो ऑन रोड प्राइस है वो इतना देना होगा। इस फेस्टिव सीजन आप ये गलती बिल्कुल मत करना, क्योंकि देखो होता क्या, एक शोरूम प्राइस, इसके ऊपर में जोड़ लो आरटीओ का, इसके ऊपर में जोड़ लो इंश्योरेंस, लॉजिस्टिक, हैंडलिंग, पीडीआई, इन सबको जोड़ के ऑन रोड प्राइस बनता है, ठीक है। और जो एक शोरूम प्राइस है वो तो चलो कुछ हद तक कंपनी है वो तय करती है, वो आप साइड कर दो, ठीक है। आरटीओ का प्राइस भी बहुत हद तक फिक्स होता है, वो भी साइड कर दो। लेकिन ये जो हमारा इंश्योरेंस हो गया, लॉजिस्टिक हो गया, पीडीआई हो गया, इन सब के जो पैसे कंपनी वाले लेते हैं, हैंडलिंग वगैरह के जो पैसे लेते हैं, ये पैसे जो शोरूम वाले हैं वो खुद से तय करते हैं कि कितना लेना है। और यहीं पे कई बार धोखा होता है, चूंकि बहुत सारे ऑफर्स वगैरह को दे रहे हैं तो उसे कवर करने के लिए कंपनी वाले जो है वो लॉजिस्टिक वगैरह का जो पीडीआई, जो हैंडलिंग है, इन सब का जो चार्जेस है वो ज़्यादा ले लेते हैं और इनमें आपको डिस्काउंट मिल सकता है क्योंकि इनका फिक्स रेट नहीं होता है। तो आप जरूर से ये चेक कर लेना कि भाई ठीक है ऑन रोड प्राइस तो इतना है, लेकिन मुझे कितना कितना किस चीज़ का पेमेंट करना पड़ रहा है वो आप जरूर से चेक कर ले। यहाँ पे भी कई बार धोखा हो जाता है, इस बात का ख्याल रखें। और जो फाइनली आखिरी पॉइंट है वो है ऑल बिल्स एंड इनवॉइस। देखो मैं आपको बताता हूँ, मान लीजिए किसी भी गाड़ी को खरीदने के लिए आपने तीन लाख चालीस हज़ार रुपया पेमेंट किया और देखो उसमें सब कुछ इंक्लूडेड होगा, ठीक है, आरटीओ भी होगा, इंश्योरेंस भी होगा, हैंडलिंग वगैरह, लॉजिस्टिक का भी चार्जेस होगा, एक शोरूम होगा, सब जुड़ के होगा। लेकिन मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आपने जितना पेमेंट किया आप कंप्लीट उतने पेमेंट का जो बिल है, जो इनवॉइस है, जरूर से ले लेना है। क्योंकि कई बार शोरूम वाले एक गलती करते हैं कि हो सकता है कि आपको बोलेंगे कि सर आपकी गाड़ी का इंश्योरेंस का आपको आठ हज़ार रुपये लगा है, लेकिन जब आप इंश्योरेंस में चेक करना तो कई बार वहाँ पे आठ हज़ार दिखेगा नहीं, आपको चार हज़ार, साढ़े चार हज़ार, पाँच, साढ़े पाँच हज़ार का इंश्योरेंस देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे हो जाता है घपला। इसलिए मैं आपको बोल रहा हूँ कि एक तो आपको कंप्लीट जो इनवॉइस है, जो बिल है, वो जरूर ले लेना, उसे जरूर चेक कर लेना कि भाई जितना आपने पेमेंट किया उतने का आपको बिल मिला कि नहीं मिला है। और उसके अलावा जो Finance, जो हमारा इंश्योरेंस वगैरह है, उसकी भी कॉपी में जरूर से चेक कर लेना कि जितना आपने पेमेंट किया है उतने का आपको इंश्योरेंस मिला कि उतने के कम कम मिला है। ये सारे धोखे अक्सर इस मौसम में होते ही है, तो इन सारी चीज़ों को आप जरूर से चेक कर लेना। फ्रेंड्स, उम्मीद है कि इस वीडियो में मैंने जो आपको जानकारी दी इससे आपको जरूर इस फेस्टिव सीजन में नई गाड़ी खरीदने समय हेल्प होगा। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दे। वीडियो के बारे में और चैनल के बारे में अपनी राय आप मुझे कमेंट करके जरूर बताएं। इसके अलावा अगर आप चैनल पर नए हो या अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को भी दबा ले ताकि आने वाले इंपॉर्टेंट वीडियोस के अपडेट आपको नोटिफिकेशन के थ्रू मिलते रहे। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching this video. Good bye.